So now Waaree renewable technologies limited, अब देखिए छह हजार चार सौ तैंतीस रुपए का प्राइस हो चुका है और ये stock रुकने का नाम नहीं ले रहा है। लगातार आप देख रहे हैं अप मूव जारी है, बीच बीच में आपको डाउन साइड दिखाता है लेकिन तुरंत ही वो अप मूव में कन्वर्ट हो जाता है। जिस भी लेवल पर आपने लिया है मायने नहीं रखता, आपको वहां से प्रॉफिट ही देखने को मिला है। तो इसके पीछे का रीजन आप सभी को पता ही होगा, क्योंकि अगर आप देखें तो रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर कितना यहाँ पर जो है फोकस किया जा रहा है और ये stock आप जानते हैं ये कंपनी क्या काम करती है, आपको प्लांट सेटअप करके देगी और उसको ऑपरेट करने का काम भी है वारे, waaree रिन्यूएबल टेक्नोलॉजीज का। इसका एक और कंपनी का आईपीओ आने वाला है जो कि मेन कंपनी है, क्योंकि अगर आप देखें तो उनका बहुत बड़ा नाम है और वो बनाते हैं सोलर पैनल। तो पूरा अगर आप देखें ग्रुप जो है वो एक रिन्यूएबल एनर्जी की ओर मुड़ चुका है। पैनल भी बनाते हैं, पैनल आपको जो है, अ, बना कर देंगे और यहाँ पर जो है waaree रिन्यूएबल टेक्नोलॉजीज आपको सेटअप करके देगा, ऑपरेट भी करेगा। तो ये सब काम रहता है इनका। तो अभी यहाँ पर जो है आप कह सकते हैं सोलर ईपीसी कंपनी है और यहाँ पर ये stock लगातार जो है ऊंचाइयां छूता जा रहा है। stock मल्टी बैगर साबित हो चुका है। कभी दस रुपये से भी नीचे का stock था, आज छः हज़ार चार सौ तैंतीस रुपये का। तो यहाँ पर मल्टी मल्टी रिटर्न यहाँ पर बने हैं। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इसका रीज़न यही है कि अर्निंग्स जो है वो लगातार इंक्रीज हो रही है। लेकिन अब जो है बात कुछ और है, अर्निंग इंक्रीज हो रही है ये तो बात अलग है, बट अब हम इस जगह पर आ चुके हैं कि कहाँ जा रही है वैल्यूएशन। लगातार जो तेजी हो रही है वो इसलिए हो रही है क्योंकि इक्विटी बहुत कम है। लो इक्विटी की वजह से यहाँ पर तेजी ज़्यादा हो रही है, लोगों को शेयर मिल नहीं रहे, लगातार stock जो है वो भागा जा रहा है। तो ये stock रनअप तो दिखा ही रहा था, बट अगर आप देखें जब ये तीन हज़ार के अराउंड था तब यहाँ पर आपके क्यू थ्री के नंबर्स आए, क्यू थ्री के नंबर्स क्वार्टर दर क्वार्टर डबल हो गए। आपका जो सेल्स है वो यहाँ पर डबल हो गई। इस वजह से यहाँ पर देखें किस तरीके से ग्रोथ आ रही है कंपनी को देखते हुए यहाँ पर तेजी बनी। चलिए तेजी अच्छी खासी बनी, बट फिर भी यहाँ पर आप देखें कि अब थोड़ा सा ज्यादा हो रहा है क्योंकि इसका एक और कॉम्पिटिटर लिस्टेड है। और यहाँ पर आप दिसंबर दो हज़ार बाईस से देखेंगे तो यहाँ पर आपको अराउंड चार गुना से ज्यादा अर्निंग बढ़ती हुई दिखेगी। तो इससे बढ़िया और क्या बात होगी, कंपनी जो है वो हाई ग्रोथ डिलीवर कर रही है तो हाई डिमांड भी करेगी आपका यहाँ पर प्राइस टू बुक वैल्यू, आप कह सकते हैं हाई डिमांड करेगा यहाँ पर पी रेशियो बाकियों के कंपैरिजन। तो इसमें यहाँ पर तेजी गलत तो नहीं लगती है, लेकिन कई मायने में अब कहीं ना कहीं तो वैल्यूएशन रुकेगी जाकर, उसको हमें समझना है। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी अगर आप देखेंगे तो कितना गुना बढ़ गया है। कभी अट्ठाईस करोड़ का यहाँ पर नेट सेल था दो हज़ार इक्कीस जून में, आप देखेंगे लॉकडाउन के बाद कहां पर पहुंच गए। लेकिन फिर भी अगर आप देखें तो मार्केट कैप अब वो नहीं रहा जो आपको पहले मिल रहा था, उसके कंपैरिजन अब बहुत ज्यादा बढ़ चुका है। अर्निंग्स बढ़ रही हैं ठीक है, बट मार्केट कैप बहुत ज्यादा है। तो अभी waaree renewables का यहाँ पर मार्केट कैप तेरह हजार चार सौ करोड़ का पहुंच चुका है, तेरह हजार चार सौ करोड़ का। खैर ये तो हमें समझ में आ रहा है, डिमांड भी इसीलिए है भाई, यहाँ पर ना आपका रिन्यूएबल एनर्जी में बहुत ज्यादा डिमांड आने वाली है, तो इन कंपनियों की नीड भी है। बट ऐसे में ऐसा ना हो कि बबल बन जाए। देख रहे हैं कि सब कुछ फास्ट हो रहा है, बड़ा तेजी से हो रहा है, जबकि हमारे सामने एक लिस्टेड प्लेयर और भी है जो कि नहीं चल रहा है इतना ज्यादा, और वैल्यूएशन दोनों की बराबर पहुंच गई, दोनों एक ही जगह पर हैं, दोनों एक ही जगह पर स्टेबल हैं। आप देखेंगे तो waaree रिन्यूएबल उसके बगल में आकर खड़ा हो गया है, लेकिन फिर भी उस stock के अंदर तेजी नहीं आ रही, जबकि वहां पर क्वालिटी अगर आप देखें तो ज्यादा ड्राइवन कर रही है। तेरह हजार चार सौ करोड़ का मार्केट कैप है, लेकिन हाँ इसमें यह बात भी है कि आने वाले टाइम में आप देखेंगे ईपीसी की नीड बहुत, ईपीसी मतलब सोलर ईपीसी की बहुत नीड पड़ेगी, इन जैसी कंपनियों की काफी नीड है क्योंकि इनको सेटअप करने पड़ेंगे। और अभी आपका पी रेशियो 126 हो गया। चलिए ये कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि आपका ग्रोथ ही इतना ज्यादा है, आप तीन तीन गुना अगर ऐसे बढ़ेंगे तो सिंपल सी बात है पी तो आपका हाई हो गई, आपको हाई प्रेफरेंस पर रखा जाएगा। हाई ग्रोथ डिलीवर कर रहे हैं तो stock भी हाई ग्रोथ डिलीवर करेगा, सिंपल सा लॉजिक है। यहां पर अगर आप देखेंगे तो बुक वैल्यू के हिसाब से थोड़ा सही नहीं, मतलब पचासी रुपए की बुक वैल्यू है, stock का प्राइस टू बुक वैल्यू 75.58 टाइम है, यानी कि पिछहत्तर पॉइंट अट्ठावन गुना अपने बुक वैल्यू से ऊपर stock चल रहा है। दैट्स अ पॉइंट, ये थोड़ा सा एक ठीक ठाक पॉइंट नहीं है। वहीं अगर आप बात करेंगे केपीआई ग्रीन एनर्जी लिमिटेड की, इसी का लिस्टेड प्लेयर है भैया, इसके ही कॉम्पिटिटर है। और देखिए एक्चुअल में यहां पर जो waaree renewables है उसका जो आप सेक्टर देखेंगे तो वो सोलर ईपीसी का काम है, कंस्ट्रक्ट करके बिल्ड करना, उसको ऑपरेट करना, तो वो एक्चुअल में एक इंजीनियरिंग कंपनी में आ जाते हैं, सिंपल सी बात है। तो अभी वो सेटअप नहीं हुए हैं उस तरीके से मतलब मार्केट के अंदर, बट वो एक इंजीनियरिंग कंपनी है, इंफ्रा कंपनी आप कह सकते हैं एक तरीके से बिल्ड करने वाली। केपीआई ग्रीन एनर्जी का मार्केट कैप सेम काम है दोनों का, 10,995 करोड़ का मार्केट कैप है केपीआई ग्रीन एनर्जी का। वहीं अगर आप देखेंगे पी रेशियो 73.11 का यहाँ पर केपीआई ग्रीन एनर्जी का चल रहा है, और यहाँ पर आपका बुक वैल्यू पर शेयर 136 है, अपने बुक वैल्यू पर शेयर के 13.38 टाइम ऊपर वर्क कर रहा है केपीआई ग्रीन एनर्जी लिमिटेड। अपने लिस्टेड प्लेयर के कंपैरिजन ये आपको यहाँ पर देखने को मिला है। तो वैल्यूएशन कंफर्ट अगर आप पूछेंगे ना कि waaree रिन्यूएबल में ज़्यादा है या केपीआई ग्रीन एनर्जी में ज़्यादा है, केपीआई ग्रीन एनर्जी में काफ़ी महीने में ये यहाँ पर वैल्यूएशन कंफर्ट ज़्यादा है, वैल्यूएशन कंफर्ट यहाँ पर ज़्यादा है। एक बात और आपने नोट करी होगी कि यहाँ पर सत्रह सौ रुपये का प्राइस है stock का और ग्यारह हजार करोड़ का मार्केट कैप है। waaree रिन्यूएबल, रिन्यूएबल जो है वो छः या तीन सौ चार सौ रुपये का यहाँ पर प्राइस चल रहा है और उसका यहाँ पर जो है मार्केट कैप आप देखिए तेरह हजार रुपये, तेरह हजार करोड़ रुपए का है, ठीक है, तेरह हजार करोड़ रुपए का है। सो दैट ये डिफरेंस कैसे, इनका भी यहाँ पर जो है मार्केट कैप इतना ज़्यादा क्यों नहीं है वारी की तरह, या प्राइस इनके ज़्यादा होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर इक्विटी ज़्यादा है। यही बात तो मैं बोल रहा था कि लो इक्विटी, लो इक्विटी, सॉरी वारी के अंदर लो इक्विटी है, प्रमोटर ने होल्ड कर रखा है बड़ा चंक, ठीक है, उसके बाद रिटेल होल्ड कर रखा है, उसमें बचा क्या, कुछ ही शेयर्स हैं जिनमें ट्रेडिंग चल रही है, सो दैट उसी वजह से यहाँ पर जो है ज्यादा एक्शन हमें उस stock में देखने को मिल रहा है compare to KPI green energy. यहाँ पर एफ I Is हैं आपके, यहाँ पर आपका डी I Is भी है, तो यहाँ पर सब कुछ है, बट waaree रिन्यूएबल के अंदर नहीं है। तो थोड़ा सा सचेत रहें। वैल्यूएशन कंफर्ट अगर आप पूछेंगे किस तरफ ज़्यादा है, केपीआई ग्रीन एनर्जी सिंपल सी बात है यहाँ पर दिख रहा है। और इसकी अर्निंग्स की अगर बात करें तो इनकी भी अर्निंग कुछ इसी तरीके से बढ़ी है। कहाँ जून 2021 में 35 करोड़ की अर्निंग थी, कहाँ यहाँ पर आप देखने को मिल रहा है 330 करोड़ पर पहुंच गए दिसंबर 2023 में, लॉकडाउन के बाद के बाद। तो इस तरीके से और प्रॉफिटेबिलिटी आप देखिए कहाँ पर पहुंच चुकी है, इतना ह्यूज। तो दोनों कंपनी के अर्निंग्स बढ़े हैं, दोनों कंपनी की वैल्यूएशन बढ़ी है, बस एक में इक्विटी बहुत लो है, दैट्स वाई यहाँ पर प्राइस आपको बहुत ज़्यादा है। बट फिर भी सचेत रहिएगा ऐसी जगह पर, क्योंकि ज़्यादा ठीक नहीं रहता है इस तरीके का। एंड लास्ट, stock खराब है क्या? नहीं, ऐसा कोई बात नहीं है। waaree रिन्यूएबल टेक्नोलॉजीज भी अच्छा stock है, आप देखिए केपीआई ग्रीन एनर्जी भी अच्छा stock है, कंपनियां दोनों बेस्ट हैं, सब कुछ बेस्ट है, बट मार्केट एक डिफरेंट होता है। मार्केट के अंदर कौन होते हैं? ट्रेडर भी होते हैं, इन्वेस्टर भी होते हैं, और कुछ होते हैं बहुत ही प्रो लोग जो कि कभी-कभार stock को नचवाते हैं, और उसमें क्या होता है, कब पैनिक आ जाएगा कुछ पता नहीं चलेगा। मेरा कहना यहाँ पर यही रहता है कि अगर आपको बहुत ह्यूज पैसा, क्योंकि लोगों का पैसा यहाँ पर बड़ा बना है, बिग मनी अगर आपका है तो धीरे-धीरे हमेशा बुक करते हुए चलना है। सिंपल सी बात है, कोई लॉजिक नहीं है। आपको प्रॉफिट हो रहा है, सब कुछ हो रहा है, ये बहुत अच्छी बात है, रिटेल पैसा कमा रहा है, बट उस पैसे को सेव करना है। तो अगर आपके पास 20 शेयर हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा शेयर तो किसी के पास होंगे नहीं, बहुत कम लोग होंगे जिनके पास होगा, बट बहुत कम होंगे जो कि 20-30 ही होंगे, बस इससे ज़्यादा ज़्यादा नहीं होगा। कुछ बुक करते चलो, हर तेज़ी में कुछ बुक करते रहना ज़रूरी है, इससे बढ़िया और कोई बात नहीं होगी। आप इसका एकदम टॉप नहीं पकड़ सकते, आप बॉटम नहीं पकड़ सकते हो, दोनों ही बातें आ जाती हैं। तो ऐसे में क्या होगा आगे का सिनेरियो कहना मुश्किल है। कंपनी अच्छी है, वैल्यूएशन हाई हो चुकी है, लेकिन आगे का जो बिजनेस का जो सिनेरियो है वो अच्छा है दोनों कंपनियों का, लेकिन एक में वैल्यूएशन कंफर्ट बहुत ज़्यादा है, एक में वैल्यूएशन कंफर्ट अब ज़्यादा बचा नहीं है, बस यही अंतर है। केपीआई ग्रीन एनर्जी में अभी आपको दिखाया, waaree renewables का आपने देखा, दोनों का देख लीजिए, दोनों का काम एकदम बढ़ रहा है, दोनों का बिजनेस बढ़ रहा है, बट वैल्यूएशन कंफर्ट आप देखो कहाँ पर मिल रहा है। सो दैट ये है waaree रिन्यूएबल एनर्जी का। किसी को अगर डर लग रहा है, मेरे ख्याल से, मेरे ख्याल से एक सजेशन है, अगर आपको डर लग रहा है और पैसे बन रहे हैं लेकिन बहुत डर लग रहा है, रह नहीं पा रहे हैं भाई साहब। मेरे ख्याल से अब हो गया waaree renewables का, उसको शिफ्ट कर दीजिए दूसरे प्लेयर में। अगर आप करना चाहें अपने ब्रोकर या एडवाइजर से जरूर सलाह ले लीजिएगा इसके ऊपर। अगर आप करना चाहें वैल्यूएशन कंफर्ट से खेलो, एक ऐसे ही नहीं मतलब सब कुछ चलता रहता है, तो वो ध्यान रखिएगा इस बात को। लेकिन कंपनी अच्छी है और आरएसआई भी वो है 77 के अराउंड आपका, तो बहुत ज़्यादा महंगा तो अभी है नहीं, हो सकता है कि इसके अंदर और तेज़ी बने। 77 का आरएसआई है, पॉसिबल है कि आपको ये और तेज़ी दिखा दे, इसमें कोई बड़ी बात नहीं। इंपॉर्टेंट लेवल क्या होंगे, 5500 से 5000, ये रेंज जो है ना वो आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है, 5500 से 5000। और कहने की बात है, चल भी और सकता है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। रुचि सोया में क्या हुआ था मैं सिर्फ बता रहा हूं, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि बस, क्योंकि थोड़ा सा डर लगता है भाई, वैल्यूएशन भी हाई है। पतंजलि जब खरीदा गया तो क्या सिनेरियो बना, वो बीस रुपए का stock, पंद्रह रुपए का stock लगातार सर्किट टू सर्किट चला, वो सोलह सौ दो हज़ार का हाई लगाया, उसके बाद करेक्ट हुआ, बट वो हज़ार रुपए की स्टेबल है, मतलब पूरा तेजी नहीं गई, लेकिन हाँ फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट कर गया। तो वो एक थोड़ा सा सिनेरियो क्या बनेगा आगे चल के वारी के अंदर तो पता नहीं, तो वो थोड़ा सा बच बचू के चले ज़्यादा बेहतर है। हायर साइड खरीदने की कोशिश थोड़ा सा कम करें, वो भी बहुत बढ़िया रहेगा। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा। एक बार निवेश से पहले या बेचने से पहले आप अपने ब्रोकर या एडवाइजर से जरूर सलाह लीजिएगा, अदरवाइज आपके सामने ये पॉइंट्स है, आप खुद भी अपना डिसीजन ले सकते हैं। तो आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में और अब वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।